प्रस्न तेरा एक गाई आठ दस्मलों चार मीटर लंबी रस्सी द्वारा एक अस्थीर खूटा से बंधी है बताएं कि अधिक सधिक कितने छेतरफल की घास वह चर सकती है तो लिखेंगे यहाँ व्रीत यहाँ व्रीत की त्रीजिया बराबर आठ दस्मलों चार मीटर तो यहाँ पे गाई जो लंबी रस्सी से बंधी हुई है वह क्या हो जाएगा वि्रीत की त्रीजिया हो जाएगा क्योंकि जितना बड़ा रस्सी है उसी के सहारे से वह घुम सकती है ठीक है चारो तरफ तो वह क्या हो जागा वृत की त्रीजिया तो वृत की त्रीजिया कितना होगा 8.4 मीटर यानि लंबी जो रसी है रसी की लंबाई को हम वृत की त्रीजिया यहाँ पर ले लेंगे अब क्या निकालना है हमें कह रहा है कि कितने अधीक छेत्रफल की घास हुआ चर सकती है तो छेत्रफल निकाल देंगे अतह वरीत का छेत्रफल वरीत का छेत्रफल तो वरीत का छेत्रफल का सूत्र होता है πाई आर अस्क्वाईर तो पाई का मान होता है बाइस वटा साथ आर देखे पाई का मान होता है बाईस बटा साथ तिरिज्या को आर से लिखते हैं विरित की तिरिज्या को आर से लिखते हैं तो विरित की तिरिज्या कितना है आठ दसमलो चार मीटर तो यहाँ पे आर की जगा पे लिख लेंगे आठ दसमलो चार तो इसको गुना कर लेंगे तो 22 गुना 8.4 गुना 8.4 आ जाएगा 1552 1552 दसमलो 3 दो बटा में है 7 तो 22 गुना 8.4 गुना 8.4 कितना हो गया 1552 दसमलो 3 दो अब 7 से इसको भाग देना है तो 7 से इसको भाग देंगे तो आ जाएगा 221 दसमलो 7 छे वर्ग मीटर में है तो 6 तरफल वर्ग मीटर में आएगा यानि 221 दसमलो 7 छे वर्ग मीटर का घास वह चर सकती है तो लिखेंगे क्या पूछ रहा था हमसे कि अधिक से अधिक कितने 6 तरफल की घास हुआ चर सकती है तो इसका उत्तर आ चुका है तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पे 6 तरफल ग्याद कर लेना है त्रीजिया दिया हुआ है विरित का प्रस्न चौदा एक घोड़ा को कितनी लंबी रसी से बांधा जाय की वह है 3850 वर्ग मीटर जमीन के घास को चर सके तो लिखेंगे यहाँ यहाँ विरित का छेतर फल यहाँ विरित का छेतर फल कितना दिया हुआ है 3850 वर्ग मीटर तो क्या कह रहा है कि एक घोड़ा को कितनी लंबी रसी से बांधा जाय की वह 3850 वर्ग मीटर जमीन के घास को चर सके तो देखें छेतर फल दिया हुआ है यहाँ विरित का छेतर फल तो 3850 वर्ग मीटर क्या है विरित का छेतर फल दिया हुआ है तो क्या पूछ रहा है हमसे कि कितनी लंबी रसी से उसको बांधा जाए यानि तिरीजिया पूछ रहा है ठीक है तो विरित का छेतरफल दिया हुआ है तो विरित का छेतरफल का सूत्र होता है πाई आर स्कॉयर तो πाई आर स्कॉयर बराबर लिख लेंगे 3850 वर्ग मीटर 3850 वर्ग मीटर तो पाई का मान होता है 22 वटा साथ आर स्कॉयर को आर स्कॉयर ही रहने देंगे पाई का मान 22 वटा साथ होता है आर हो गया तिरीजिया तिरीजिया को आर से लिखते हैं विरित की तिरीजिया को आर से लिखते हैं तो 22 बटा 7 R2 ब्राबर हो जाएगा 3850 तो R2 ब्राबर 3850 गुना 7 बटा 22 देखे 7 भागा में है तो 7 गुना में हो जाएगा इधर जाके और 22 भागा में हो जाएगा तो 3850 को 22 से काट देंगे तो 175 बार में कटेंगा ठीक है यानि 3850 को 22 से भाग देंगे तो आ जाएगा 175 अब 175 को 7 से गुना कर लेते हैं तो R अस्क्वाइर बराबर हो जाएगा 1225 तो R बराबर कितना हो जाएगा? तो लिखेंगा तहा R बराबर अंडरूट 1225 तो R बराबर हो जाएगा अंडरूट 1225 देखें वहाँ वर्ग में हैं तो इसको हम वर्ग को बाया से दाया तरफ करेंगे तो अंडरूट में हो जाएगा अब 1225 का वर्ग मुल क्या होगा? तो इसका वर्ग मुल होगा 35 यानि R बराबर आ गया 35 मीटर मीटर में दिया हुआ था छेत रुफल क्या में था वर्ग मीटर में तो 30 मीटर में होगा यानि आर बराबर आ गया 35 मीटर तो क्या पूछ रहा था हम से कि घोड़ा को कितनी लंबी रस्षी से बांधा जाए तो लिखेंगे अतर घोड़ा को घोड़ा को 35 मीटर की रस्षी से 35 मीटर की रस्षी से बांधा जाए तो इसका उत्तर होगा 35 मीटर यानि विरित का जो त्रीज्या होगा वही उस रस्षी की लंबाई होगा जिससे घोड़ा को बांधा जाएगा तो इसमें छेतरफल दिया हुआ है त्रीज्या ग्याद कर लेना है अट्रीज टू है कर दो लेगा जबाएगा